हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने वाले हैं practice set 2.2। देखो फर्स्ट क्वेश्चन हमें यहाँ पे क्या दिया हुआ है, show that four root two is an irrational number. तो सबसे पहले हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं कि इरेशनल नंबर क्या होता है, फिर इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं।
देखो यूजुअली हमें क्या लगता है कि जो भी नंबर रूट में होता है वो इरेशनल नंबर होता है, बट कुछ नंबर्स ऐसे होते हैं जो रूट के अंदर होते हैं, बट जब हम उसका स्क्वायर करते हैं तो हमें एक परफेक्ट नंबर, मतलब एक परफेक्ट वैल्यू मिलती है, जैसे कि root four, root nine and root sixteen.
देखो इनके क्या होते हैं, परफेक्ट स्क्वायर होते हैं। सपोज हमने यहाँ पे क्या लिया, रूट फोर लिया, तो रूट फोर को हम ऐसे लिख सकते हैं टू इंटू टू, या फिर इसे हम लिख सकते हैं टू का स्क्वायर। देखो टू का स्क्वायर है तो हमें पता है कि ये स्क्वायर और ये रूट कैंसिल हो सकता है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी टू। इसका मतलब रूट फोर की वैल्यू कितनी होती है टू, और हमें पता है कि टू एक क्या है, इंटीजर है।
इसका मतलब रूट फोर एक रैशनल नंबर है।
वैसे ही हम रूट नाइन के साथ में और रूट सिक्सटीन के साथ में भी इसको देख सकते हैं कि रूट नाइन को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री इंटू थ्री। इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर। ये स्क्वायर और ये रूट कैंसिल हो जाएगा, इसका मतलब रूट नाइन की कितनी वैल्यू होती है, थ्री। ऐसे ही जो रूट सिक्सटीन होता है उसकी वैल्यू कितनी होती है, फोर होती है, जब हम उसे स्क्वायर से बाहर निकालते हैं तो। सो यहाँ पे root four, root nine, root sixteen ये सब क्या होंगे, रैशनल नंबर होंगे। तो ऐसे कभी कंफ्यूज मत होना कि रूट में दिया हुआ है तो वो इरेशनल नंबर होगा। और इसकी डेफिनेशन भी कितनी ईजी है कि मतलब ऐसे नंबर जो रैशनल नहीं है वो क्या होते हैं, इरेशनल नंबर होते हैं।
अब हम सॉल्व करते हैं इसका question number one, show that four root two is an irrational number. इसका मतलब फोर रूट टू एक इरेशनल नंबर है, ये हमें शो करना है। सो, इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, इनडायरेक्ट प्रूफ के थ्रू। इनडायरेक्ट प्रूफ का मतलब क्या होता है, देखो क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है कि हमें शो करना है कि फोर रूट टू एक इरेशनल नंबर है, बट यहाँ पे हम क्या करेंगे, उसका उल्टा करेंगे। तो यहाँ पे हम अज्यूम करेंगे कि फोर रूट टू एक रैशनल नंबर है, मतलब इसे इरेशनल नहीं लेके इसे हम अज्यूम करेंगे कि एक रैशनल नंबर है। और then उसके बाद हम क्या करेंगे कि हम प्रूव करेंगे कि ये एक रैशनल नंबर है, और अगर हम ये प्रूव नहीं कर पाएंगे तो वो इनडायरेक्टली क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा ना। अगर वो रैशनल नहीं है, वो प्रूव नहीं हो रहा है कि वो एक रैशनल नंबर है, तो इनडायरेक्टली वो क्या है, एक इरेशनल नंबर है। तो इसको हम क्या कर रहे हैं, इनडायरेक्टली प्रूव कर रहे हैं। That's why इसको हम नाम दे रहे हैं कि ये एक इनडायरेक्ट प्रूफ मेथड है।
सो, ये हमने लिख लिया, let us assume that four root two is a rational number. तो हमने क्या अज्यूम किया है, क्योंकि ये क्या है, एक इनडायरेक्ट मेथड है, तो इसमें हमने इसको अज्यूम किया है कि फोर रूट टू क्या है, एक रैशनल नंबर है।
और ये हमें पता है कि रैशनल नंबर को हम p अपॉन क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। P अपॉन क्यू की जगह हम दूसरे लेटर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने a अपॉन बी ले लिया है। इसका मतलब ये हमने लिख लिया therefore four root two equals to a upon b. और हमें पता है कि जो b होता है वो नॉन जीरो होता है एंड ए एंड बी दोनों क्या होते हैं, इंटीजर्स होते हैं, तो वो हम यहाँ पे मेंशन कर लेते हैं।
सो ये हमने लिख लिया where b is not equals to zero. तो ये किसकी प्रॉपर्टी है, रैशनल नंबर की, कि b जो होता है वो एक नॉन जीरो होता है और उसके साथ में a और b ये दोनों क्या होते हैं, इंटीजर्स होते हैं। इसका मतलब ये है कि फोर रूट टू को हमने क्या कंसीडर किया है, एज अ रैशनल नंबर लिया है, तो उसको हम ऐसे रैशनल नंबर के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। देयरफॉर इसे हम लिख सकते हैं, देखो ये फोर को हम यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, root two equals to a upon four b. ये जस्ट हमने क्या किया है, जस्ट फोर बी को यहाँ पे हमने लिख लिया है। तो देखो ये क्या है, फ्रैक्शन के फॉर्म में है, ए और बी ये दोनों क्या है, इंटीजर है। तो यहाँ पे जो फोर है वो भी क्या है, इंटीजर है। इसका मतलब अगर बी इंटीजर है तो फोर भी क्या होगा, इंटीजर ही होगा। Because a b are integers, therefore four b is also integers. देखो हमने क्या कहा कि ए अपॉन फोर बी क्या है, इंटीजर है। देखो मैंने थोड़ी देर पहले आपको एक्सप्लेन किया था, तो मैंने बताया था कि अगर जो रूट के अंदर जो नंबर है उनका परफेक्ट स्क्वायर होता है तो वो क्या होते हैं, रैशनल नंबर होते हैं, और अगर नहीं होता है तो वो इररैशनल नंबर होते हैं। तो जो रूट टू है इसका कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, इसका मतलब ये क्या है, एक इररैशनल नंबर है। और यहाँ पे इक्वल साइन लगा है, इसका मतलब क्या है कि ये दोनों आपस में इक्वल है। ये वाला जो लेफ्ट साइड वाला जो पार्ट है रूट टू, ये क्या होगा, इररेशनल नंबर होगा। और यहाँ पे हमने ये कहा कि ए अपॉन फोर बी जो है वो इंटीजर्स है, इंटीजर्स हैं, इसका मतलब ये क्या होगा, रैशनल नंबर होगा। बट कभी भी एक इररेशनल नंबर और एक रैशनल नंबर कभी भी एक दूसरे के इक्वल नहीं होता है। तो ये हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया है a upon four b is rational which can not be possible. तो यहाँ पे हमने इसे इक्वल किया है, अगर ये इक्वल है तब भी ये रैशनल हो ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये एक इररेशनल नंबर के इक्वल है। Because it is contradicting our assumption. तो कॉन्ट्राडिक्टिंग का मतलब क्या हुआ कि उसका जस्ट उल्टा है, हमारे अजम्पशन के जस्ट उल्टा है। Therefore the assumption was wrong. इसका मतलब हमने जो अजम्पशन किया था ना वो रॉन्ग है। हमारा अजम्पशन था कि फोर अपॉन रूट टू जो है वो एक रैशनल नंबर है, अगर वो अजम्पशन रॉन्ग हुआ इसका मतलब वो क्या है, एक इररेशनल नंबर है। सो, इसका फाइनल आंसर हम कैसे लिख सकते हैं, hence four root two is an irrational number.
अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। यहाँ पे हमें दिया हुआ है prove that three plus root five is an irrational number. जैसा हमने क्वेश्चन नंबर वन को अभी सॉल्व किया था ना, वैसे ही बिल्कुल इसे भी सॉल्व करना है। इसे भी हमें अज्यूम करना है कि ये एक रैशनल नंबर है, मतलब जो इनडायरेक्ट मेथड है वो हम यूज करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। सो, ये हमने लिख लिया, let us assume that three plus root five is a rational number. तो यहाँ पे हमने इसे अज्यूम किया कि ये क्या है, एक रैशनल नंबर है। रैशनल नंबर है, इसका मतलब इसे हम ए बाई बी के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आप ए बाई बी के जगह में पी बाई क्यू फॉर्म में लिख सकते हो, where b is not equals to zero and a and b are integers. तो यहाँ पे ए और बी जो है वो इंटीजर्स है और बी जो है वो क्या है, it's not equals to zero. तो ये क्या हो गया कि इसे हमने सपोज किया कि ये क्या है, एक रैशनल नंबर है। सो, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो, ये रूट फाइव को हम ऐसे लेफ्ट साइड में रखेंगे, इक्वल्स टू ये क्या है, ए अपॉन बी है। तो यहाँ पे थ्री जो है वो प्लस में है, तो इसे हम राइट साइड में शिफ्ट करेंगे तो ये किसमें चला जाएगा, माइनस में चला जाएगा। तो फर्दर इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, रूट फाइव इक्वल्स टू, तो इसे हम लिख सकते हैं, देखो ये हो जाएगा ए माइनस, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएँगे तो ये कितना हो जाएगा, थ्री बी अपॉन डिनोमिनेटर में जो बी था उसको हम एज इट इज लिख लेंगे। देखो यहाँ पे ए, थ्री बी और बी ये सब क्या है, इंटीजर्स हैं। बिकॉज ये क्या है, अगर बी और ए के प्लेस में हम कोई नंबर रखेंगे और उसे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो हमें कोई ना कोई नंबर मिलेगा, प्लस में मिले या माइनस में मिले। इसका मतलब ये वाला साइड क्या है, रैशनल नंबर है। सो, ये हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं, because a b are integers, therefore a minus three b is also integers. Because यहाँ पे हमने बोला था ना कि ए और बी ये दोनों क्या है, इंटीजर्स हैं। इसका मतलब ए माइनस थ्री बी जो है वो भी क्या होगा, इंटीजर्स होगा। बट अगर हम यहाँ पे रूट फाइव को देखेंगे तो रूट फाइव तो इररेशनल नंबर है, इसका कोई परफेक्ट स्क्वायर तो बनता नहीं है। तो ये एक इररेशनल नंबर एक रैशनल नंबर के इक्वल कैसे हो सकता है, which can not be possible. क्योंकि अगर ये इंटीजर्स है इसका मतलब ये क्या है, रैशनल नंबर है, और एक रैशनल नंबर कभी भी एक इररेशनल नंबर के इक्वल नहीं होता है। सो, ये हमने यहाँ पे लिख लिया a minus three b upon b is rational which can not be possible. तो इसका एक रैशनल नंबर होना ये पॉसिबल नहीं है। जो भी रीजन है वो हमें मेंशन करते चलना है, because a minus three b upon b is equals to an irrational number which is an इररेशनल नंबर। मतलब ये हमने अभी तो बोला कि ये क्या है, इंटीजर्स है, तो इंटीजर्स है उस हिसाब से इसे रैशनल होना चाहिए, बट ये रैशनल नंबर एक इररेशनल नंबर के इक्वल हो वो भी पॉसिबल नहीं है। सो, ये भी हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं because it is contradicting our assumption. So अब हम इसका कंक्लूजन लिख लेते हैं। द अजम्पशन वाज रॉन्ग। हमने क्या किया था, अभी अज्यूम किया था ना कि थ्री प्लस रूट फाइव जो है वो एक रैशनल नंबर है, तो वो अजम्पशन रॉन्ग है। तो सो इसका फाइनल आंसर हो जाएगा hence three plus root five is an irrational number. तो यहाँ ये प्रूव होता है कि थ्री प्लस रूट फाइव जो है वो एक इरेशनल नंबर है।
अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर थ्री में। देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, represent the numbers root five and root ten on a number line. तो हमें क्या करना है, रूट फाइव और रूट टेन को हमें नंबर लाइन में शो करना है। तो सबसे पहले हम इसका गिवन पार्ट लिख लेते हैं। तो हम पहले रूट फाइव को नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करेंगे, उसके बाद रूट टेन को करेंगे। बच्चों अगर तुम सबको याद होगा तो एट स्टैंडर्ड में जब हम इरेशनल नंबर को नंबर लाइन में शो करते थे तो हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करते थे, तो वही सेम चीज हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो ये हमने यहाँ पे लिख लिया बाय पाइथागोरस थ्योरम। देखो हमें पता है कि जब हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करते हैं ना तो हम नंबर का स्क्वायर करते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या कर लिया, रूट फाइव का स्क्वायर कर लिया इक्वल्स टू, और, और हमें ये भी पता है कि हम स्क्वायर और रूट को आपस में कैंसिल कर सकते हैं, तो ये दोनों को कैंसिल कर लिया तो कितना बचा फाइव इक्वल्स टू फाइव को हम कैसे लिख सकते हैं, फोर प्लस वन। देखो फोर के प्लेस में हम टू का स्क्वायर लिख सकते हैं और वन को हम वन के स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं। देखो अब ये बिल्कुल आ गया ना परफेक्ट स्क्वायर के फॉर्म में कि रूट फाइव का स्क्वायर इक्वल्स टू टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। अब हम यहाँ पे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन भी लिख लेते हैं। सो, सबसे पहले हम स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख लेते हैं, उसके बाद हम नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करेंगे। सो, इसका फर्स्ट स्टेप हो जाएगा ड्रॉ अ नंबर लाइन। मतलब नॉर्मली जैसे हम नंबर लाइन ड्रॉ करते हैं ना, वैसे ही हमें क्या करना है, सबसे पहले नंबर लाइन ड्रॉ करना है। Mark O as the zero on the number line. तो सबसे पहले जो जीरो है ना उसको हम ओ मार्क करेंगे। सेकेंड स्टेप में at point A draw AB perpendicular to OA such that AB equals to 1 unit. ये जब हम कंस्ट्रक्शन करेंगे ना तो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, पहले ये हम लिख लेते हैं। थर्ड पॉइंट में हम क्या लिखेंगे, with point O as the centre and radius AB draw an arc intersecting the number line at point P.
तो सबसे पहले हम एक नंबर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और नंबर लाइन को जब हम ड्रॉ करेंगे तो आपको दोनों साइड में इसमें एरो लगाना है। सपोज हमने ये नंबर लाइन को नेम दिया एल और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, टू टू सेंटीमीटर को हम वन यूनिट कंसीडर कर रहे हैं, क्योंकि क्या है ना कि अगर वन वन सेंटीमीटर का गैप लेंगे तो वो बहुत क्लोज बाई हो जाएगा। तो इसका जो सेंटर का पॉइंट है उसे हम लेंगे ज़ीरो और लेफ्ट साइड में हो जाएगा माइनस वन माइनस टू और इसके राइट साइड में हो जाएगा प्लस वन और ये हो जाएगा प्लस टू। ज़ीरो को हम कंसीडर करते हैं पॉइंट ओ। नाउ देखो पाइथागोरस के अकॉर्डिंग टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर हमें यहाँ पे इसके साइड्स को लेना है। तो इसका जो बेस है ना उसे हम ले लेते हैं टू का स्क्वायर। तो देखो जीरो से टू कितना हो जाएगा इसका टू यूनिट, तो इसे हम कंसीडर करते हैं पॉइंट ए। उसके बाद सेकेंड स्टेप में था ना A B is perpendicular to O A, तो हमने जो ओ ए है यहाँ पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया ए बी, ये एक परपेंडिकुलर है तो ये हम यहाँ पे शो कर देते हैं। उसके बाद ओ बी यहाँ पे इसे हम ज्वाइंट कर लेते हैं। Now with the help of compass with point O as the centre, O को हमने क्या लिया एज अ सेंटर लिया एंड रेडियस ओ बी, और यहाँ पे ओ बी क्या रहेगा इसका रेडियस होगा। Draw an arc intersecting the number line at point P. तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक आर्क ड्रॉ करेंगे जो नंबर लाइन को पॉइंट पी पे कट करती है। पाइथागोरस के अकॉर्डिंग सारे वैल्यूज भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि ओ बी क्या है, यहाँ पे रूट फाइव है और उनके स्क्वायर हमने टू का स्क्वायर और वन का स्क्वायर लिया था ना, तो वही हमने यहाँ पे टू और वन को मेंशन कर दिया था। और जहाँ पे ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिला है उसे हम कंसीडर कर देते हैं पॉइंट पी। देखो जो पॉइंट पी है ना वो रिप्रेजेंट कर रहा है रूट फाइव को नंबर लाइन में। अब देखो इसको पाइथागोरस के अकॉर्डिंग हम सारे नंबर्स को चेक कर लेते हैं। ये हो जाएगा ओ ए और ये हो जाएगा ए बी। और देखो ओ से लेके पी में जो डिस्टेंस है ना, मतलब जो पॉइंट पी है वो रिप्रेजेंट कर रहा है रूट फाइव को, क्योंकि हमने ओ बी का जो है उसको हमने क्या लिया था एज अ रेडियस लिया था। तो ओ से लेके जितना डिस्टेंस बी का है उतना ही सेम डिस्टेंस क्या होगा पी तक होगा, तो वो रिप्रेजेंट कर रहा है रूट फाइव को। तो अब हम इसका कंक्लूजन लिख लेते हैं। Thus P is the point for root five on the number line. इसका मतलब ये है कि जो पॉइंट पी है वो रिप्रेजेंट कर रहा है रूट फाइव को नंबर लाइन में।
नाउ नेक्स्ट हम रूट टेन को नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे भी हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर लेते हैं। सो पाइथागोरस अप्लाई करने के लिए हम सबसे पहले रूट टेन का स्क्वायर करेंगे और हमें पता है कि हम स्क्वायर और रूट को आपस में कैंसिल कर सकते हैं, तो इसकी वैल्यू हमें कितनी मिल जाएगी, टेन। नाउ टेन को हम कैसे लिख सकते हैं, नाइन प्लस वन, और हमें पता है कि नाइन को हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। वन का स्क्वायर मीन्स वन ही होता है और थ्री का स्क्वायर मीन्स नाइन। इसका मतलब रूट टेन का स्क्वायर इक्वल्स टू हमें कितना मिल गया, three square plus one square. Now अब हम स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख रहे हैं। तो देखो यहाँ पे फर्स्ट स्टेप हमें क्या दिया हुआ है, फर्स्ट स्टेप तो सेम रहेगा, ड्रॉ अ नंबर लाइन। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, एक नंबर लाइन ड्रॉ करनी होगी। Mark O as the zero on the number line. उसके बाद जहां पे जीरो है ना उसे हम ओ मार्क करेंगे। नाउ इसके बेस को हम थ्री लेंगे और उसे हम पॉइंट ए नाम देंगे, तो वो भी हम लिख लेते हैं। At point A draw A B perpendicular to O A. तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, मतलब बेस को हम थ्री लेंगे बिकॉज थ्री का स्क्वायर है ना, तो उसे हम लेंगे थ्री का, थ्री यूनिट का हम गैप लेंगे और वहां पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे O A such that A B equals to one unit. और यहाँ पे देखो वन का स्क्वायर है ना, तो ए बी को हम कितना लेंगे, one unit. With point O as the centre, तो हम क्या करेंगे, पॉइंट ओ को एज अ सेंटर लेंगे एंड रेडियस ओ बी, मतलब ओ और बी को हमने ज्वाइंट किया, तो ओ बी को हम क्या लेंगे, एज अ रेडियस लेंगे। Draw an arc intersecting the number line at point C. तो उसके बाद हम क्या करेंगे, एक आर्क ड्रॉ करेंगे जो नंबर लाइन को पॉइंट सी में इंटरसेक्ट करती है। नाउ सबसे पहले हम एक नंबर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और नंबर लाइन में हम दोनों साइड एरो लगा देते हैं। उसके बाद इसे हम लेबल करते हैं एल। उसके बाद यहाँ पे हम एक सेंटर ले लेंगे और टू टू सेंटीमीटर का हम गैप लेके उसे हम लिख लेते हैं। सारे नंबर लाइन को ड्रॉ करके जो जीरो है उसे हम ओ कंसीडर करते हैं। ना उसके बाद देखो जीरो से थ्री जो है वो थ्री यूनिट है, तो हमारा कितना था, three square plus one square था। तो यहाँ पे थ्री से हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ऊपर हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया। सो अब हम यहाँ पे इसको लेबल कर लेते हैं। जहाँ पे थ्री यूनिट है उसे हमने पॉइंट ए नाम दिया और यहाँ पे जो वन यूनिट लिया है उसे बी नाम दिया।
नाउ अब हम क्या करेंगे, ओ से बी को हमने यहाँ पे ज्वाइंट कर लिया। तो हमें पता है कि जो ओ बी है वो क्या है, उसका हाइपोटेनस है और उसकी वैल्यू कितनी है, रूट ओ से ए का डिस्टेंस है थ्री यूनिट और ए और बी का डिस्टेंस कितना है, वन यूनिट।
रूट टेन।
नाउ अब हम यूज करने वाले हैं कंपास। तो कंपास में हम ओ को एज अ सेंटर लेंगे और ओ बी को एज अ रेडियस लेके हम क्या करने वाले हैं, एक आर्क ड्रॉ करेंगे जो नंबर लाइन को पॉइंट सी में इंटरसेक्ट करेगा। नाउ देखो इसको हम लेबल कर लेते हैं। तो ये जो है इसकी वैल्यू कितनी है, रूट टेन, मतलब नंबर लाइन का वो लोकेशन है जो रूट टेन को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये हो जाएगा इसका पॉइंट सी। तो ए बी हो जाएगा वन यूनिट और देखो ये ओ ए कितना है, थ्री यूनिट है और ओ बी कितना है,
रूट टेन।
तो पाइथागोरस के अकॉर्डिंग हमने क्या किया, इसको ड्रॉ कर लिया। तो अब हम इसका कंक्लूजन लिख लेते हैं। Thus C is the point for root ten on the number line, मतलब जो नंबर लाइन है ना उसमें जो पॉइंट सी है वो रिप्रेजेंट कर रहा है रूट टेन को।
हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर फोर में। देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, write any three rational numbers between the two numbers given below. तो यहाँ पे हमें टू नंबर्स दिए हुए हैं और उनके बीच के थ्री रैशनल नंबर हमें बताने हैं। देखो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, zero point three and minus zero point five. देखो ये बात हमें पता है कि अगर डेसिमल पॉइंट के बाद कोई नंबर है और सबसे लास्ट में जो जीरोस होते हैं उसे हम काउंट नहीं करते हैं। इसका मतलब जैसे कि ये है 0.3, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं 0.30, because जो लास्ट में जीरो लगता है ना उसको हम काउंट नहीं करते हैं, मतलब इसकी वैल्यू भी कितनी रहेगी, 0.3 ही रहेगी। तो ये हम लिख सकते हैं एंड इसको हम क्या लिख सकते हैं, माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव जीरो, मतलब ये जो लास्ट में जीरो लगाया है ये काउंटेबल नहीं होता है, इसको हम लिख सकते हैं। अब हम ये नंबर लाइन को ऑब्जर्व करते हैं। हमें पता है कि ये राइट साइड में सारे पॉजिटिव नंबर्स होते हैं और लेफ्ट साइड में नेगेटिव नंबर्स होते हैं। तो देखो यहाँ पे ये जो माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव है तो ये माइनस वाला है, मतलब यहाँ कहीं पे आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव। अभी हम एग्जैक्ट मेजरमेंट नहीं ले रहे हैं, जस्ट एस्टिमेट कहाँ पे आ सकता है उसका लोकेशन वहां पे हम लिख रहे हैं। और पॉइंट थ्री जो है वो यहाँ कहीं पे आ सकता है। और हमें क्या करना है, ये वाला जो डिस्टेंस है मतलब इनके बीच में जो नंबर्स आएंगे वो हमें बताना है। तो देखो एक नंबर तो हम यहाँ से जीरो ही ले सकते हैं, उसके बाद ये क्या है, पॉइंट थ्री है, तो पॉइंट थ्री के पहले क्या क्या आता है, पॉइंट टू आता है, पॉइंट वन आता है, जीरो है। और अगर हम इधर माइनस के साइड में जाएंगे तो देखो, देखो ये क्या है, माइनस जीरो पॉइंट फाइव है, तो इसके पहले क्या आएगा, minus zero point four, minus zero point three, minus zero point two, minus zero point one.
मतलब मल्टीपल नंबर्स होते हैं। हमें पता है कि किसी भी टू नंबर्स के बीच में देर आर इनफाइनाइट नंबर्स, तो इसमें से हम कोई भी नंबर्स चूज कर सकते हैं। सो, इसका कंक्लूजन हम ऐसे लिख सकते हैं, therefore the three rational numbers between 0.3 and minus
Minus zero point five are.
देखो यहाँ से हम कोई भी नंबर ले सकते हैं, यहाँ पे हम ले लेते हैं माइनस जीरो पॉइंट फोर और हम ले लेते हैं minus zero point three, minus zero point two भी ले सकते हैं, एक पॉजिटिव वाला नंबर ले लेते हैं तो जीरो पॉइंट टू, आप चाहें तो यहाँ पे जीरो पॉइंट वन भी ले सकते हैं और ये हो जाएगा इसका आंसर। अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर टू में। यहाँ पे हमें दिया हुआ है minus two point three and minus two point three three. तो स्टार्ट करते हैं हम इसको सॉल्व करना। तो देखो इसे भी हम कैसे लिख सकते हैं, देखो यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे थ्री थ्री है। देखो कोई भी नंबर हो ना उसके बीच में इनफाइनाइट नंबर होते हैं। अगर वो आपको बहुत क्लोज बाय दिख रहे हैं ना तो भी उसमें आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो मैं आपको ये साथ के साथ बताती जाती हूँ। तो देखो सबसे पहले तो आप क्या करना, उसके पीछे जितने जीरोस हो वो लगा लेना, मतलब जितने लगाना मतलब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जितनी जरूरत है। तो यहाँ पे हमने लिख लिया थ्री, तो इसमें यहाँ पे लास्ट में हम जीरोस लगा सकते हैं, उससे नंबर की वैल्यू चेंज नहीं होती है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे टू जीरोस ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया टू जीरोस। तो देखो अभी हम क्या करते हैं, अगर यहाँ पे वन जीरो लगाते तो ये कितना हो जाता, थर्टी हो जाता और ये हो जाता थर्टी थ्री। तो उसके बीच में थर्टी वन और थर्टी टू हम लिख सकते थे, बट हमें थ्री लिखने हैं, दैट्स वाई हमने यहाँ पे क्या किया, ऐसे यहाँ पे टू जीरोस लगा दिया है and minus two point three three है, तो यहाँ पे भी हम जीरोस लगा देते हैं, minus two point three three zero. तो ये हो गए थ्री थ्री नंबर्स। अभी देखो अब यहाँ पे हमें इसे सॉल्व करना बहुत इजी हो गया। ये हम इसे कंसीडर कर सकते हैं 300 और ये क्या है 330, मतलब काफी सारे नंबर्स यहाँ से हम इजीली लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं therefore the three rational numbers between minus two point three and minus two point three three are, because हमने नंबर की वैल्यू चेंज नहीं हुई है, ऐसा नहीं है कि ये 300 है। वैसे भी डेसिमल पॉइंट के बाद हमें सिंगल सिंगल नंबर को ही रीड करना होता है। देखो किसी भी नंबर में अगर डेसिमल पॉइंट है तो उसके लास्ट में अगर आप जीरोज ऐड कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है। देखो आपको क्या करना है, डेसिमल पॉइंट के बाद इक्वल नंबर में उसमें बना लो, मतलब डेसिमल पॉइंट के बाद यहाँ पे हमें थ्री डिजिट दिख रहे हैं, यहाँ पे भी थ्री डिजिट दिख रहे हैं, तो ऐसे जीरोस लगा लो, तो उसके बाद इजीली आप बहुत सारे बिटवीन रैशनल नंबर्स लिख सकते हो। एक और इसका अल्टरनेट मेथड था बट उसमें कैलकुलेशन है और कैलकुलेशन में आप मिस्टेक्स कर सकते हैं, तो ये इसका इजीएस्ट वे है बिटवीन रैशनल नंबर्स निकालने का। तो ये हम लिख सकते हैं therefore the three rational numbers between minus two point three and minus two point three three are minus two point three one zero, मतलब यहाँ पे हमने टेन लगा लिया, और हम लिख सकते हैं minus two point three two zero and minus two point three two five, और ये हो जाएगा इसका आंसर।
अब हम आते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखो यहाँ पे 5.2 को हम क्या लिख लेते हैं, 5.20 एंड हमें यहाँ पे दिया हुआ है 5.3, तो इसे हम लिख सकते हैं 5.30। देखो ये हो गया 20, ये हो गया 30, तो यहाँ पे 2 1 2 2 2 3 ऐसे काफी सारे रैशनल नंबर्स हम यहाँ से लिख सकते हैं। सो, इसका आंसर हम ऐसे लिख सकते हैं, therefore the three rational numbers between 5.2 and 5.3 are 5.21, 5.22 and 5.23 और ये हो जाएगा इसका आंसर। अब हम आते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, माइनस फोर पॉइंट फाइव हमें दिया हुआ है। सो इसे हम लिख सकते हैं minus four point five zero and minus four point six को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस फोर पॉइंट सिक्स जीरो। तो इसका आंसर हम कैसे लिख सकते हैं, therefore the three rational numbers between minus four point five and minus four point six are, ये हम लिख सकते हैं minus four point five one dash and dash. Dash and dash क्या है बच्चों, ये आपका होमवर्क है, ये आपको बताना है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि नेक्स्ट टू नंबर्स क्या होंगे। आप चाहें तो मोर देन टू भी मुझे बता सकते हैं। सो, बच्चों इसके साथ ही हमने practice set 2.2 कंप्लीट कर लिया है। अब हम जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then आपको ये सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करके उनकी हेल्प करें। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.